Janhvi Kapoor और Ishaan Khatter ने अपना बॉलीवुड डेब्यू एक साथ फिल्म Dhadak में किया था। इस फिल्म में दोनों की लाजवाब जोड़ी को दर्शकों का भरपूर प्यार मिला था और अब खबरों के अनुसार एक बार फिर से Janhvi Kapoor और Ishaan Khatter एक फिल्म में साथ नजर आ सकते हैं। इस फिल्म को नीरज घायवान निर्देशित करेंगे। इस फिल्म में Janhvi Kapoor और Ishaan Khatter की जोड़ी का जलवा फिर से देखने मिलेगा। दोनों की जोड़ी अब इस नई फिल्म में जादू बिखेरेगी। वैसे इस फिल्म का नाम अब तक तय नहीं है, साथ ही इस फिल्म की ऑफिशियल अनाउंसमेंट होना बाकी है। इस फिल्म को करण जौहर के धर्मा प्रोडक्शन के बैनर तहत बनाया जाएगा। फिल्म Dhadak भी करण जौहर ने बनाई थी और अब Ishaan और जाह्नवी की दूसरी फिल्म भी करण जौहर बना रहे हैं। करीब 6 साल बाद जाह्नवी और Ishaan Khatter की जोड़ी इस फिल्म में दोबारा नजर आएंगी। वैसे इस फिल्म का प्री प्रोडक्शन काम फिलहाल चालू है। ऐसे में फैंस भी काफी एक्साइटेड है Janhvi Kapoor और Ishaan Khatter की जोड़ी को इस फिल्म में दोबारा देखने के लिए। वैसे Janhvi Kapoor और Ishaan Khatter की जोड़ी को बड़े पर्दे में दोबारा देखने के लिए आप कितने एक्साइटेड हो? आपकी राय में जरूर लिखिएगा हमारे कमेंट सेक्शन में। Also please do subscribe our channel Nation Now. Mumbai से विदिता प्रताप, Nation Now.